निफ्ट का थर्ड राउंड का रिजल्ट आ गया है और एक गुगली मारी है निफ्ट ने। Hello student, I am doctor Paromita Basu from Key Art and Design. तो पहले भी मेरा आज एक वीडियो आया है और उससे आपको पता चल गया होगा कि निफ्ट का थर्ड राउंड का रिजल्ट आ गया है और एक गुगली मारी है निफ्ट ने कि इस बार उन्होंने ये थर्ड राउंड को लास्ट राउंड अनाउंस कर दिया है। इसका मतलब ये है कि अब जो थर्ड राउंड के बाद कोई और राउंड्स नहीं होंगे और जो भी स्टूडेंट अपग्रेड, स्लाइड ये सब कर रहे थे वो सब अब नहीं कर सकते हैं। जिनको भी फ्रीज करनी है वो फ्रीज कर सकता है अपना सीट, और, और जिनको विड्रॉ करनी है वो आज ही विड्रॉ कर ले, अदरवाइज उनकी जो फीस में आपको एक्चुअली में सारा कुछ चला जाएगा और विड्रॉ करने के बाद उनको सिर्फ नाइन थाउजेंड मिलेगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आते हैं कि जो आपको निफ्ट के तरफ से क्या आया है, जो लेटर में लिखा है वो एक्चुअली में बहुत इम्पोर्टेंट है, तो मैं पढ़ के सुना देती हूँ। ये लिखा है, third and last round of the regular seat allotment for UG PG program for admission 2023 will be available to candidate on 15th June 2023 from 5 PM onward. So आज एक्चुअली में आ चुका है, आज फिफ्टींथ जून है और ये वाला जो पाँच बजे ही आपके आया था। The candidate should download their provisional allotment letter from the admission portal using the logging credentials. The last date to submit the fees is twentieth June 2023 till 11:59 PM. The fees will only be accepted online through the admission portal. Fees payment uh, through, uh, th- through any other medium mode of will be not be accepted. So जिनको भी इस राउंड में, थर्ड राउंड में सीट मिली है, उनको फीस जल्द से जल्द भर देनी चाहिए। लास्ट डेट दे दिया है। लास्ट राउंड में किसी ने भरी नहीं थी और बाद में अचानक से उन्हें पता चला कि अभी तो डेट ओवर हो गई है, तो फिर वो सीट एक्चुअली में उनको नहीं मिली। सो ये किसी के साथ नहीं होना चाहिए। जिसको भी सीट चाहिए, जिसको जो अलॉटमेंट किया है वो सीट ले ले, नहीं तो आपका जर्नी वैसे भी अब एंड होने वाला है अगर आपने नहीं सीट लिया है। अब आते हैं कि जो स्टूडेंट हैं, वो स्टूडेंट जिनका नहीं हुआ है, अब वो क्या करें। ऑफ कोर्स एक उनके लिए एक निफ्ट ने दिया है, वो है स्पॉट राउंड। नीचे लिखा है If seats are available, a spot round for vacant seats may be carried out for which announcement will be made through notification on NIFT website. Candidate who are unable to secure any seat are advised to check the NIFT website regularly. So so, यहाँ पर क्लियरली दिया गया है कि स्पॉट राउंड में सिर्फ वो स्टूडेंट को मिलेगा जिनको कोई भी सीट नहीं मिली है, उनको रिजल्ट मिला है बट उन्हें सीट नहीं मिली है, इस वजह से उनको एक्चुअली में उन्हीं को सीट मिलेगी, स्पॉट राउंड में बैठने का मौका मिलेगा। जिनको अलॉटमेंट मिली है, जिन्होंने एक्चुअली अपग्रेडेशन स्लाइड कुछ भी डाला है उनको नहीं मिलेगा। जिन्होंने एक्चुअली में फीस पे करना भूल गए हैं लेकिन उनको सीट अलॉटमेंट मिल गई है, उनको भी ये वाला स्पॉट राउंड ज्वाइन करने का मौका नहीं मिलेगा। तो सिर्फ जिनकी कोई सीट नहीं आई है उनको ही स्पॉट राउंड में बैठने का मौका मिलेगा। अभी आते हैं कि स्पॉट राउंड होगा कि नहीं होगा। इसमें उन्होंने क्लियरली मेंशन किया है कि स्पॉट राउंड तभी होगा जब बहुत सारे सीट वापस आते हैं। मुझे जितना इंफॉर्मेशन है पहले के, मेरे को जो जितना मुझे एक्चुअली एक्सपीरियंस है और मैंने पहले भी पता किया था, तो ये है कि अगर 50 सीट्स नहीं आते हैं वापस तब तक कोई राउंड नहीं डिक्लेयर करते हैं। 50, क्योंकि ये 10-12 सीट के लिए वो लोग स्पॉट राउंड या कोई इतना बड़ा तामझाम नहीं करता है निफ्ट। अगर ज्यादा सीट आएंगे तभी स्पॉट राउंड होगा। तो अब क्या करना चाहिए टेक्निकली, अब जिनको सीट नहीं मिली है या जिनको उनका मनपसंद सेंटर नहीं मिला है और वो विड्रॉ करना चाहता है, तो उन लोगों के लिए क्या ऑप्शन रह गया है? उनके लिए बस प्लान बी का ऑप्शन है, जो मैंने ऑलरेडी बना के निफ्ट में के जो एक ऑलरेडी दिया हुआ है कि आप वो प्लान बी का जो वीडियो है वो जाके देख सकते हैं। दोनों में यही वीडियो में यही बोला गया है कि प्लान बी में प्राइवेट कॉलेज और आपका गैप ईयर रह जाता है। प्राइवेट कॉलेज के लिए अगर कुछ भी आपको जानना है तो आप मुझे व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। मैं उस व्हाट्सएप मैसेज में आपको सारी डिटेल प्राइवेट कॉलेज के बता दूंगी। उसके अलावा भी हमारे पास वन की फॉर्म है जिसमें आपको बहुत सारे जो वन की फॉर्म अगर भरते हैं तो आपको डिस्काउंट मिल सकता है, आपको बहुत सारी चीजें और भी बेनिफिट मिल सकती हैं। इसलिए किसी को भी वन की फॉर्म चाहिए तो वो भी मुझे व्हाट्सएप मैसेज कर सकता है। कोई भी स्टूडेंट है जो सोच लिया अब कि गैप ईयर में जाना चाहते हैं, तो गैप ईयर के लिए भी वो हमारे को ज्वाइन कर सकता है। हम ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों क्लास दे रहे हैं। ऑफलाइन क्लास हमारी दिल्ली में है, ऑनलाइन क्लास हम जूम के थ्रू लेते हैं। और किसी को भी कोई भी regarding fees structure demo class चाहिए तो आप मुझे व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको सारी डिटेल्स दे दूंगी। फिर से मैं बोल रही हूँ, spot round is not for the students who have got seat, जिनको या अपग्रेड करने के लिए नहीं है, स्लाइड करने के लिए नहीं है। अब ये राउंड क्लोज हो रहा है, इसलिए आप जिन जिनको सीट चाहिए वो फ्रीज कर ले और जिनको सीट नहीं चाहिए वो विड्रॉ कर ले। जल्दी से जल्दी कीजिए, आज के, के आज ही सारा काम कर लीजिएगा, अदरवाइज आपको ज्यादा प्रॉब्लम हो सकती है बाद में। और जिनको ने भी आ, आ, कोई सीट नहीं मिली है तो वो अगर बहुत लकी होगा तो स्पॉट राउंड होगा तो शायद उनको सीट मिल सकती है, लेकिन अगेन प्लान बी में ही आ, काम करना स्टार्ट कीजिए, क्योंकि अगर कोई प्राइवेट कॉलेज के लिए सोच रहा है तो वो भी बंद हो रहे हैं, आधे प्राइवेट कॉलेज बंद हो चुके हैं, जो कुछ प्राइवेट कॉलेज बचे हैं वो भी बंद हो जाएंगे। इसलिए आप उसके लिए एटलीस्ट सारा फॉर्मेलिटीज, एग्जाम जो भी देना है, फॉर्म भरना है, सब कर लीजिए और रेडी रहिए। अगर बाई चांस आपको सीट मिल जाता है तो अलग बात होगी, तो ये, लेकिन इसके लिए वेट मत कीजिए कि मैं स्पॉट राउंड के लिए वेट ही कर रहा हूं, ऐसे नहीं कीजिएगा, क्योंकि क्या पता ना हो। अगर सीट वापस नहीं आती है तो नहीं भी हो सकता है। इस बार अगर वो जल्दी राउंड्स खत्म हुए हैं तो इसका मतलब है किसी ने सीट छोड़ी ही नहीं और इस और जल्दी से ही फॉर्म सारे जो निफ्ट की सीट है वो फ्रीज हो गई है और इसके वजह से ही राउंड क्लोज कर दिया गया है, क्योंकि जो सीट है जो फर्स्ट राउंड में डिक्लेयर हुई थी वो वही सीट अगर वापस आती है तो वो फिर सेकेंड थर्ड राउंड जो है वो होती है, और अगर ज्यादा सीट वापस आ रही होती तो फोर्थ राउंड वो लोग करते, बट क्योंकि वापस नहीं आई और बहुत सारी सीट फ्रीज हो गई है इसलिए उन्होंने ये वाला बंद कर दिया है। मुझे लगता है ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है सब लोगों के लिए, सो लाइक एंड शेयर ना करना ना भूलिएगा, और जो फर्स्ट टाइम मेरे चैनल में आया है वो सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और एक एक बात, प्लीज व्हाट्सएप मैसेज करके अपना नाम और अपना स्टेट और अपना जरूर अपना एड्रेस रिजल्ट भेजिए और वेट कीजिए, क्योंकि अभी मेरे पास बहुत सारे मैसेज है, मैं सबका मैसेज का आंसर जरूर करूंगी। सो थोड़ा सा पेशेंस रखिए और वीडियो देखिए, वीडियो में भी आपको सारे आंसर मिल जाएंगे। सो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye for today.